हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब। आज इस वीडियो में हमारे पास आ चुका है Infinix Zero 5G का 2023 वेरिएंट, जो कि इस वीगन लेदर बैक फिनिश के साथ आता है। बहुत ही ज्यादा सुंदर दिखता है दोस्तों ये फोन। आज इस वीडियो में मैं आपको इस फोन के 40 से ज्यादा अमेजिंग फीचर्स बताने वाला हूं, तो अगर आप इस फोन में इंटरेस्टेड हैं तो इस वीडियो को पूरा जरूर देखिएगा और मुझे बताइएगा नीचे कमेंट्स में कि आपको कौन सा फीचर सबसे ज्यादा अच्छा लगा। चलिए जल्दी से इस वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले आपको बताना चाहूंगा दोस्तों कि ये फोन Infinix के नए यूआई के साथ आता है, जो कि काफी ज्यादा सुंदर लगता है। ये जो कंट्रोल सेंटर है उसको अगर आप देखेंगे या फिर सेटिंग्स में जाएंगे, अब ये काफी स्टैंडर्ड और काफी क्लासिक सा दिखता है। इस फोन में Infinix ने आपको काफी सारे लाइव वॉलपेपर्स का सपोर्ट दिया है। सेटिंग्स में पर्सनलाइजेशन के अंदर आपको लाइव वॉलपेपर्स का ऑप्शन मिल जाएगा। यहाँ पर आपको चार लाइव वॉलपेपर्स दिए गए हैं। मुझे पर्सनली ये सारे ही काफी ज्यादा अच्छे लगे हैं। इस फोन में आपको गूगल का नहीं बल्कि Infinix का अपना डायलर मिलता है, जिसकी वजह से अगर आप सेटिंग्स में जाएंगे तो आपको ऑटोमेटिक कॉल रिकॉर्डिंग का फीचर मिल जाएगा और इसको अगर आप यूज करते हैं तो कोई भी अनाउंसमेंट यहाँ पर नहीं होता है, तो इसको आप काफी अच्छे से यूज कर सकते हैं। ये जो साइड माउंटेड फिंगरप्रिंट सेंसर है, इसको यूज करके आप कॉल से रिलेटेड भी कुछ चीजें कर सकते हैं। एडवांस सेटिंग्स के अंदर अगर आप जाएंगे तो यहाँ पर आप देखेंगे आप कॉल्स को आंसर करने के लिए या फिर कॉल्स को रिकॉर्ड करने के लिए भी इस फिंगरप्रिंट का इस्तेमाल कर सकते हैं। इस फोन का एक फीचर जो मुझे सबसे बढ़िया लगा वो है आंसर कॉल्स विद जेस्चर का। इस फोन में जब भी कोई कॉल आता है तो आप उसको आंसर या रिजेक्ट करने के लिए एयर जेस्चर्स का यूज कर सकते हैं। जैसे कि अभी अगर आप देखेंगे तो एक कॉल आ रहा है और उसको आंसर करने के लिए मैं ये वाला जेस्चर फोन के सामने कर सकता हूं और बिना किसी की को प्रेस किए इस तरीके से कॉल को आप एक्सेप्ट कर सकते हैं। ऐसे ही कॉल को रिजेक्ट करना है तो आप ये वाला जेस्चर फोन के सामने कर सकते हैं। इस फोन में आपको फ्लोटिंग विंडोज का सपोर्ट भी दिया गया है। कोई भी एप्लीकेशन को ओपन करके अगर आप रिसेंट्स में जाते हैं तो यहाँ पर ये आइकन आपको मिल जाता है। इसको अगर आप प्रेस करते हैं तो ऐप जो है वो फ्लोटिंग विंडोज में कन्वर्ट हो जाती है। इसको आप कहीं भी इस तरीके से प्लेस कर सकते हैं या फिर चाहें तो रिसाइज भी कर सकते हैं। इस फोन का एक और फीचर जो मुझे बहुत ही यूजफुल लगता है वो सेटिंग्स के अंदर डिस्प्ले एंड ब्राइटनेस के अंदर है कीप स्क्रीन ऑन का। अगर आप चाहते हैं कि जब तक आप अपने फोन की तरफ देखते हैं तो आपके फोन की स्क्रीन बंद ना हो तो ये फीचर आप यूज कर सकते हैं। इवन अगर आपने एक मिनट का टाइम सेटअप किया है, एक मिनट हो गया है, उसके बाद भी फोन की स्क्रीन बंद नहीं होगी अगर आप अपने फोन की तरफ देखते रहेंगे। डिस्प्ले एंड ब्राइटनेस के अंदर ही आपको स्क्रीन रिफ्रेश रेट का ऑप्शन भी मिल जाएगा। ये फोन 120 हर्ट्ज के स्मूथ रिफ्रेश रेट के साथ आता है और यहां से अगर आप चाहें तो 120, 60 या ऑटो स्विच के ऊपर इसको सेलेक्ट कर सकते हैं। इस फोन में Infinix का बहुत ही स्पेशल फीचर फ्रीजर मोड भी आपको मिल जाता है। अगर आप चाहते हैं कि कोई भी एप्लीकेशन बैकग्राउंड में आपका कोई डाटा या रैम यूसेज ना करे तो उस एप्लीकेशन को आपको बस फ्रीजर में डाल देना है। उसके बाद जब भी आप उस ऐप को यूज करके मिनिमाइज करेंगे फोन तुरंत से उस ऐप को किल कर देगा ताकि बैकग्राउंड में वो कोई भी यूसेज आपके फोन में ना कर पाए। एक और बहुत ही यूजफुल फीचर जो यहाँ पर आपको कंट्रोल सेंटर में देखने के लिए मिलेगा वो है एमओएल, मतलब के ट्रांसलेशन का। इसको आप दो तरीके से यूज कर सकते हैं। पहला है सोशल ट्रांसलेशन। अगर आप किसी से चैट कर रहे हैं, आपको किसी दूसरी लैंग्वेज में बात करनी है तो आप बस अपना मैसेज टाइप कर सकते हैं और फोन ऑटोमेटिकली उसको दूसरी लैंग्वेज में कन्वर्ट करके सेंड कर देगा और सामने वाले का मैसेज भी कन्वर्ट करके आपको बता देगा कि उसने क्या लिखा है।
दूसरा तरीका यहाँ पर फेस टू फेस ट्रांसलेशन का है। अगर आप किसी के साथ खड़े होकर बात कर रहे हैं तो आप वॉइस को रिकॉर्ड करके भी सेम फीचर को यूज कर सकते हैं। इस फोन में आपको रियर के साथ साथ फ्रंट में भी एक फ्लैश दिया गया है। तो फ्लैश आइकन के एज के ऊपर अगर आप टैप करते हैं तो आपको एक फीचर 360 डिग्री फ्लैश का मिलता है। इसको अगर आप यूज करेंगे तो दोनों तरफ का फ्लैश एक साथ ऑन हो जाता है। अगर किसी टाइम पर टॉर्च यूज करना है तो काफी अच्छे से ये काम कर देता है। स्क्रीन रिकॉर्डिंग का फीचर भी आपको यहाँ पर कंट्रोल सेंटर में ही मिल जाएगा। इसको अगर आप लॉन्ग टैप करेंगे तो यहाँ पर आप साउंड और पिक्चर क्वालिटी को सेलेक्ट कर सकते हैं। इस फोन में आप माइक्रोफोन साउंड और डिवाइस साउंड दोनों को एक साथ रिकॉर्ड कर सकते हैं। पिक्चर क्वालिटी की बात करें तो मैक्सिमम फुल एचडी क्वालिटी में आप साउंड रिकॉर्डिंग कर पाएंगे। डायरेक्ट वाईफाई टेथरिंग का सपोर्ट भी आपको इस फोन में दिया गया है। मतलब कि जब आपका वाईफाई ऑन है, अगर आप हॉटस्पॉट को ऑन करते हैं तो वाईफाई बंद नहीं होता, बल्कि इस हॉटस्पॉट की मदद से आप अपने इस वाईफाई को आगे शेयर कर सकते हैं। तो एक तरीके से अपने फोन को आप एक वाईफाई एक्सटेंडर की तरह यूज कर सकते हैं। इस फोन के होम स्क्रीन के ऊपर आप एक बहुत ही अच्छा डायनेमिक आइकन प्लेस कर सकते हैं। होम स्क्रीन के ऊपर लॉन्ग टैप करके अगर आप मेन्यू के अंदर आते हैं तो यहाँ पर आपको मोस्ट यूज्ड एप्स का एक ऑप्शन मिलता है। इसको अगर आप होम स्क्रीन के ऊपर प्लेस कर देंगे दोस्तों, इसको आप खुद कस्टमाइज नहीं कर सकते हैं, ये ऑटोमेटिकली चेंज होता रहता है आपके यूसेज के हिसाब से। तो जो भी ऐप्स आप ज्यादा यूज करेंगे वो ऑटोमेटिकली फोन आपको इसी फोल्डर के अंदर दिखाता रहेगा, तो आपको उनको बार-बार ढूंढना नहीं पड़ेगा। जैसे ये एक बड़ा सा आइकन है दोस्तों, ऐसे ही किसी भी ग्रुप को आप इस फोन में एनलार्ज कर सकते हैं और इस तरीके से बड़े आइकन में कन्वर्ट कर सकते हैं। अब यहाँ पर पहले जो तीन आइकन्स हैं उनको आप डायरेक्टली यूज कर पाएंगे और इसके बाद जो आइकन्स हैं फोल्डर के अंदर उसको आप इस तरीके से एक्सपेंड कर पाएंगे। होम स्क्रीन के ऊपर यूज करने के लिए आपको काफी सारे जेस्चर शॉर्टकट्स इस फोन में मिल जाते हैं। होम स्क्रीन मेन्यू में जाएंगे तो यहाँ पर जेस्चर सेटिंग्स के अंदर ये ऑप्शंस आपको मिल जाएंगी। सिंगल फिंगर से स्लाइड अप या स्लाइड डाउन करके, टू फिंगर से स्लाइड अप स्लाइड डाउन करके, टू फिंगर से पिंच इन पिंच आउट करके, या फिर दो फिंगर से आप क्लॉकवाइज या एंटी क्लॉकवाइज रोटेट करके हर किसी जेस्चर से एक शॉर्टकट आप यहाँ पर सेटअप कर सकते हैं। होम स्क्रीन सेटिंग्स में ही अगर आप देखेंगे तो आपको यहाँ पर एक हाइड एप्स का ऑप्शन भी मिलता है। ये एक्चुअली सिर्फ एप्स के लिए नहीं बल्कि एक एक्स हाइड का ऑप्शन है जिसको आप कुछ भी हाइड करने के लिए यूज कर सकते हैं। तो अगर आपको pictures, videos, recordings, documents, apps किसी भी चीज को हाइड करना है तो ये फीचर आप यूज कर सकते हैं। वैसे एप्स को अगर आपको हाइड नहीं करना है और सिर्फ पासवर्ड प्रोटेक्ट करना है, उसका ऑप्शन भी आपको मिल जाता है। सेटिंग्स में प्राइवेसी के अंदर, प्राइवेसी प्रोटेक्शन के अंदर आपको ऐप लॉक का फीचर मिल जाएगा। इसको अगर आप सेटअप कर लेंगे तो आप किसी भी ऐप को बिना हाइड किए पासवर्ड प्रोटेक्ट कर सकते हैं और इसको यूज करने के लिए आप फेस अनलॉक और फिंगरप्रिंट सेंसर जैसी चीजें भी इस्तेमाल कर सकते हैं। यहाँ पर ही एक और बहुत बढ़िया फीचर आपको एक्स क्लोन का भी मिल जाएगा, जो कि डुअल एप्स जैसा एक फीचर है। अगर आपको किसी एक ऐप के दो अकाउंट्स अपने फोन में यूज करने हैं तो उस ऐप का एक क्लोन आप क्रिएट कर सकते हैं, दो ऐप्स आपको मिल जाएंगी और दोनों के अंदर दो अकाउंट्स आप यूज कर पाएंगे। सिर्फ सोशल मीडिया की एप्स के लिए इस फीचर का सपोर्ट यहाँ पर आपको मिल जाएगा। प्राइवेसी के रिगार्डिंग एक बहुत ही बढ़िया फीचर यहाँ पर सिक्योर कीबोर्ड का आपको दिया गया है। जब भी आप न्यूमेरिक कीपैड यूज करते हैं तो मोस्टली आप कोई पिन एंटर करते हैं, मे बी आप यूपीआई पिन एंटर करते हैं, तो आप ये रैंडमाइज्ड कीबोर्ड एनेबल कर सकते हैं ताकि जब आप टाइप कर रहे हैं आपके पास खड़ा हुआ इंसान पता नहीं कर पाए कि आपने क्या पिन एंटर किया।
ऐसे ही नॉर्मल कीबोर्ड के लिए भी आप एंटी पीप कीबोर्ड यूज कर सकते हैं जिसकी ब्राइटनेस काफी कम है और अगेन अगर आपके बहुत पास में कोई है तो उसको पता नहीं चलेगा कि आप क्या टाइप कर रहे हैं अगर आप ये सब यूज करते हैं। प्राइवेसी के लिए यहाँ पर और भी बहुत बढ़िया फीचर्स हैं, जैसे कि पीक प्रूफ का एक फीचर है। अगेन अगर आपके पास कोई है, आप नहीं चाहते कि वो आपके फोन की स्क्रीन को देखे, तो इस तरीके से आप अपने फोन की स्क्रीन को हाइड करके उसको ब्लैक आउट कर सकते हैं जितना भी चाहें, और उस एरिया को जिसको आपको देखना है उसको बस आप विजिबल रख सकते हैं। ऐसे ही एक फीचर आपको थेफ्ट अलर्ट का दिया गया है। अगर आप किसी अनजान जगह पर हैं, वहां पर आपने फोन को चार्जिंग पर लगाया है या ईयरफोन्स कनेक्ट कर रखे हैं, तो आप इस थेफ्ट अलर्ट को एनेबल कर सकते हैं। जैसे ही कोई भी आपके फोन से चार्जिंग या ईयरफोन को अनप्लग करेगा तो फोन पर एक अलार्म बजेगा जिससे आपको पता चल जाएगा कि किसी ने आपके फोन को यूज किया है। प्राइवेसी एनालिसिस के अंदर अगर आप मोर के अंदर जाते हैं, यहाँ पर एक ऑप्शन आपको प्राइवेसी डैशबोर्ड का मिलता है। अगर आप देखना चाहते हैं कि आपके फोन पर कौन कौन सी परमिशंस, कौन कौन सी ऐप यूज कर रहे हैं, तो वो चीज आप यहाँ से कर सकते हैं। जैसे कि अगर मुझे देखना है कि कैमरा परमिशन को किस किस ऐप ने यूज किया, तो यहाँ पर फोन और कैमरा ने यूज किया है। अगर मैं चाहता हूं कि फोन ऐप यहाँ पर कैमरा की परमिशन ना यूज करे, उसको मैं यहाँ से डिसेबल भी कर सकता हूँ। एक और बहुत बढ़िया प्राइवेसी का फीचर यहाँ पर आपको सिक्योर कार्ड का मिलता है। बहुत सारी एप्लीकेशंस आपकी कॉन्टैक्ट्स, कॉल लॉग्स, एसएमएस या कैलेंडर का एक्सेस मांग लेती हैं, जिससे आपकी प्राइवेसी जो है वो इफेक्ट होती है। आप इस फीचर की मदद से फेक परमिशंस क्रिएट कर सकते हैं। बेसिकली अगर कोई ऐप आपकी परमिशन मांगेगी तो आप उसको इस फेक परमिशन का एक्सेस दे देंगे और कोई भी सही वाला कॉन्टैक्ट्स, कॉल लॉग, एसएमएस या कैलेंडर उस ऐप को देखने के लिए नहीं मिलेगा। स्टेटस बार को अगर आपको कस्टमाइज करना है तो सेटिंग्स में डिस्प्ले एंड ब्राइटनेस के अंदर नीचे आपको स्टेटस बार का ऑप्शन दिया गया है। यहाँ पर इंटरनेट स्पीड, बैटरी परसेंटेज को आप एनेबल या डिसेबल इस तरीके से कर सकते हैं। साउंड को अगर आपको कस्टमाइज करना है तो सेटिंग्स में साउंड एंड वाइब्रेशन के अंदर आपको डीटीएस साउंड का ऑप्शन दिया गया है। कुछ प्रीसेट्स आपको मिल जाएंगे जिनमें से आप चूज कर सकते हैं। अगर आप चाहें तो इक्वलाइजर की मदद से कस्टमाइज भी कर सकते हैं अपने साउंड के एक्सपीरियंस को। सेटिंग्स में एक स्पेशल फंक्शन का ऑप्शन भी मिलता है जिसके अंदर अगेन बहुत सारे अच्छे फीचर्स हैं, जैसे कि मेम फ्यूजन का फीचर आपको मिल जाता है। बाय डिफॉल्ट ये फोन जो है वो आठ जीबी रैम के साथ आता है। अगर आप चाहें तो यहाँ पर पांच जीबी तक वर्चुअल रैम ऐड कर सकते हैं, मतलब थर्टीन जीबी तक का एक्सपीरियंस आप इस फोन में ले सकते हैं। यहाँ पर आपको स्मार्ट पैनल का ऑप्शन भी मिलेगा। ये बाय डिफॉल्ट एनेबल है। अगर आप होम स्क्रीन पे इस तरीके से स्वाइप करके होल्ड करके रखते हैं तो ये स्मार्ट पैनल ओपन हो जाता है। यहाँ पर आप किसी भी तरीके के शॉर्टकट्स या एप्स रख सकते हैं। लेकिन मुझे जो इसका सबसे बढ़िया फीचर लगता है वो है वर्चुअल वॉल्यूम स्लाइडर का, जो कि बाय डिफॉल्ट डिसेबल है, तो इसको आप यहाँ से एनेबल कर दीजिए। उसके बाद अगर आप स्मार्ट पैनल को यूज करेंगे तो इस तरीके का एक वर्चुअल वॉल्यूम स्लाइडर आपको यहाँ पर मिल जाता है। यहाँ पर ही एक सोशल Turbo का भी बहुत बढ़िया फीचर आपको मिलेगा व्हाट्सएप के लिए। अगर आप चाहें तो व्हाट्सएप के अंदर वॉइस चेंज कर सकते हैं, वॉइस कॉल्स को रिकॉर्ड कर सकते हैं, वीडियो कॉल्स के अंदर ब्यूटी मोड को एनेबल कर सकते हैं, स्टिकर्स बना सकते हैं व्हाट्सएप के लिए। और अगर आप चाहें तो बिना सामने वाले को पता लगाए आप मैसेजेस को भी रीड कर सकते हैं स्पीक मोड की मदद से। यहाँ पर ही आपको गेम मोड का फीचर भी मिल जाता है। इसको अगर आप एनेबल रखते हैं तो जब भी आप कोई गेम प्ले करते हैं तो साइड से इस तरीके से स्वाइप करके आप एक गेमिंग असिस्टेंट देख सकते हैं, यहाँ पर सीपीयू जीपीयू का यूसेज आपको मिल जाएगा। स्क्रीन अगर आपको रिकॉर्ड करना है, किसी भी ऐप को फ्लोटिंग विंडो में ओपन करना है, ऑफ स्क्रीन गेमिंग आपको करनी है या फिर मैजिक बटन का यूज करना है, मतलब कि वॉल्यूम कीज को यूज करके आप कुछ एक्शन परफॉर्म करना चाहते हैं गेम में, ये सब चीजें आप गेम्स के अंदर कर सकते हैं। यहाँ पर ही आपको वीडियो असिस्टेंट का भी ऑप्शन मिल जाता है। इसकी मदद से आप वीडियोस के कलर्स को एनहेंस कर सकते हैं। यहाँ से बस एप्लीकेशन को सेलेक्ट कर लीजिए जिस भी ऐप के अंदर आप वीडियोस को देखते हैं और फोन ऑटोमेटिकली उस ऐप के अंदर वीडियोस के कलर्स को एनहेंस कर देगा। यहाँ पर नीचे अगर आप जाएंगे तो आपको एक्शन एंड जेस्चर्स का ऑप्शन भी मिलेगा। काफी सारे अच्छे जेस्चर्स हैं जिसके टैप करके आप वेक कर सकते हैं। म्यूजिक जेस्चर्स आप यूज कर सकते हैं। जब आपका स्क्रीन बंद है तो कुछ आप ड्रॉ करेंगे, उसकी मदद से आपका म्यूजिक कंट्रोल हो जाएगा। सिस्टम नेविगेशन सेटिंग्स को अगर आपको चेंज करना है तो सेटिंग्स में सिस्टम के अंदर आपको सिस्टम नेविगेशन का ऑप्शन मिल जाता है। यहाँ पर आपको जेस्चर नेविगेशन और थ्री बटन नेविगेशन दोनों ही ऑप्शंस मिल जाएंगे। इस फोन में आपको स्क्रोलिंग स्क्रीनशॉट्स का सपोर्ट भी मिलता है, मतलब जब आप कोई नॉर्मल स्क्रीनशॉट कैप्चर करते हैं तो यहाँ पर आपको एक स्क्रॉल का ऑप्शन मिल जाता है। फोन ऑटोमेटिकली स्क्रॉल करना शुरू कर देता है। अगर आप चाहें तो मैनुअली भी स्क्रॉल कर सकते हैं और डन पर अगर आप टैप करेंगे तो आप देखेंगे एक लॉन्ग विंडो को एक ही स्क्रीनशॉट में आप कैप्चर कर सकते हैं। चलिए कैमरा के भी कुछ इंटरेस्टिंग फीचर आपको बता देता हूं दोस्तों। सबसे पहला खास फीचर ये है कि इस फोन में आपको वीडियो पोर्ट्रेट मोड देखने के लिए मिलता है, मतलब कि वीडियोस के अंदर भी आप बुके मोड को एनेबल कर सकते हैं और सिर्फ रियर कैमरा में ही नहीं फ्रंट कैमरा में भी आप बुके वीडियोस का इस्तेमाल कर सकते हैं। कैमरा के अंदर एक बहुत ही अच्छा मोड यहाँ पर आपको फिल्म मोड दिया गया है। इसकी मदद से आप बहुत ही क्रिएटिव वीडियोस बना सकते हैं। फोन ऑटोमेटिकली आपको वीडियो को एडिट करके दे देगा। आपको बस छोटे छोटे क्लिप्स कैप्चर करने हैं इस तरीके से, जैसा कि मैं यहाँ पर आपको इस वीडियो में दिखा रहा हूं, और फोन ऑटोमेटिकली ये सब ट्रांजिशंस वगैरह लगा के आपको एक बढ़िया सी वीडियो तैयार करके दे देगा। इस फोन में नाइट मोड अगर आप यूज करते हैं तो बहुत ही बढ़िया कलर फिल्टर्स यहाँ पर आपको दिए गए हैं। अगर आप इसको सेलेक्ट करेंगे तो यहाँ पर ये जो कलर फिल्टर्स हैं ये स्पेशली नाइट मोड के लिए हैं दोस्तों। इसको एक बार यूज करके देखिएगा और लाइट्स को काफी अच्छा ट्रांजिशन ये दे देते हैं। स्लो मोशन वीडियोस अगर आपको यूज करना है उसका फीचर भी यहाँ पर दिया गया है। सिर्फ रियर कैमरा में आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं और मैक्सिमम आप 960 FPS का स्लो मोशन कैप्चर कर सकते हैं। कैमरा के अंदर एक और बहुत ही अमेजिंग फीचर जो आपको मिलता है वो है स्काई शॉप का। अगर आप चाहें तो अपनी फोटोज में स्काई को आप रिप्लेस कर सकते हैं। यहाँ पर एक सैंपल आप देख सकते हैं दोस्तों, ये एक नॉर्मल फोटो था और स्काई को रिप्लेस करके आप अपनी फोटो को कुछ इस तरीके का बना सकते हैं। उसी के साथ दोस्तों और भी यहाँ पर काफी सारे अच्छे कैमरा मोड्स हैं जिसको आप यूज कर सकते हैं, जिसके प्रो मोड है, ए आर शूट मोड है, पैनोरामा, सुपर मैक्रो, काफी सारे मोड्स आपको यहाँ पर मिल जाते हैं। तो चलिए दोस्तों अभी के लिए इस वीडियो में यही था। I hope ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज इस वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर कीजिएगा और मुझे बताइएगा नीचे कमेंट्स में कि आपको कौन सा फीचर सबसे ज्यादा अच्छा लगा। चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं अगर आप ऐसी और अमेजिंग वीडियोस देखना चाहते हैं। इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों।